हर आदमी के अंदर अपना ही एक ज्ञान होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि उसका ज्ञान हर बार सच ही हो जाए, ज़रूरी नहीं कि हर बार उसका ज्ञान कामयाबी हो और उसका लाभ भी उसे मिले। मैं बात हिपी एप्लीकेशन की कर रहा हूँ। जितने भी क्रिएटर्स हिपी एप्लीकेशन पर Videos Upload करते हैं, ज़रूरी नहीं कि हर क्रिएटर को ये सही से पता हो कि आपको वीडियो अपलोड कैसे करनी है। आज के इस वीडियो में मैं आपको सिस्टमेटिकली वीडियो अपलोड करने का पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं, ए से लेकर जेड तक पूरी इंफॉर्मेशन के साथ, कैसे कब कहां क्या करना है आज के इस वीडियो में समझते हैं। चलिए टॉपिक को शुरू कर लेते हैं। जो लोग हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लेकर नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दें दोस्तों। और किसी भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन के लिए यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर आ जाओ, रेगुलर अपडेट आपको यहीं पर मिलती है एवरी डे। मैं आप लोगों को बताऊं कि हिपी एप्लीकेशन पर जो भी चीज़ें इस वक्त हो रही हैं, जो भी प्रोसेस आप कर रहे हो वीडियो अपलोड करने के टाइम पर, आपको किन्हीं चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है और ये सिस्टमेटिकली चलता है। क्या है मैं आप लोगों को बताता हूं। यदि आप एक प्रोफेशनल क्रिएटर हो तो ये बात आप बहुत अच्छी तरह से जानते हो कि हिपी ऐप के कैमरे को यूज़ करना ही नहीं होता है। आप अपनी वीडियोस अलग से शूट करते हो। अच्छा, उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें मेंटली होनी चाहिए। मेंटली आप स्ट्रांग तो है, लेकिन उस मेंटली में भी आपको कुछ चीज़ें ऐड करनी पड़ती हैं। जैसे कि आप लोग करते हो, आपके फेस पर प्रॉपर लाइटिंग होनी चाहिए। ये आप वीडियो शूट करते वक्त ध्यान रखते होगे। अगर आपके पास लाइटिंग है तो आप ये सोचते होगे कि हमें इक्विपमेंट भी चाहिए होते हैं। इक्विपमेंट में कुछ भी हो सकता है, हो सकता है अच्छी क्लॉथिंग हो, हो सकता है कि कुछ और आप एक्सेसरीज यूज़ कर रहे हैं, हो सकता है रिंग लाइट वगैरह पे आप जाके शूट कर रहे हैं। ये एक्सेसरीज आपकी इक्विपमेंट में आ जाती है, ये सब आप यूज़ कर रहे हो। इसके बाद आपने वीडियो कंप्लीट तो शूट कर ली, आप ये भी देखते हो कि भैया मुझे एक बहुत अच्छी इसकी एडिटिंग करनी है। जब आप एडिटिंग वाले ऑप्शन को पार करते हो तो फाइनली आपकी वीडियो अब अपलोड होने के लिए बिल्कुल तैयार है। लेकिन अब सवाल आता है कि अपलोड करते टाइम यही सिस्टम कुछ चीज़ों पर ऐड करना होता है जो हमारे हिपी एप्लीकेशन के साथ आता है। कैसे कैसे क्या क्या करना होता है हिपी एप्लीकेशन पर, ये सारी चीज़ें समझ रहे हैं। तो अब आपके पास आपकी वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। अब आता है सवाल कि इसको अपलोड कैसे करना है। तो देखो, मैं आपको अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर चला जाता हूँ और यहाँ से स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ साथ मैं आपको चीज़ें ऐड ऑन करके बता देना चाहता हूँ। तो देखिए, मैंने यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लिया है। अब मैं हिपी एप्लीकेशन को डायरेक्ट ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद मैं आप लोगों को पहले तो ये दिखा दूँ कि ये हिपी एप्लीकेशन पर वीडियोस चल रही हैं ऑलमोस्ट, और ये मेरी प्रोफाइल है। जैसे मैं प्रोफाइल पर आता हूँ, 175 फॉलोवर हैं, लेकिन इसके बाद भी मेरे व्यूज़ जो हैं वो अप्रॉक्स 10,000 तक के आ जाते हैं। एक वीडियो में मैंने 50,000 व्यूज़ लगभग लगभग क्रॉस करे हैं। वीडियो ज़्यादा डाली नहीं है मेरी, कुल मिला के यही 8 वीडियो है। अब मैं आपको प्रोसेस बताने जा रहा था। प्रोसेस के लिए आपको क्रिएट पर टैप करना है। टैप करेंगे, यहाँ पर आपका कैमरा ओपन हो गया। अब जैसा मेरा कैमरा यहाँ पर ओपन हो चुका है, आपको सिंपल से अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। मैं जैसे ही अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर आ जाइए, मेरी एक वीडियो ऑलरेडी मैंने शूट करके रखी हुई है और इसके अंदर मैंने हर एक चीज़ का ध्यान रखा है, जैसे मैं आप लोगों को बता ही रहा हूँ। यानी कि फेस पर लाइटिंग भी होनी चाहिए, वीडियो की क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए, जो वीडियो में इक्विपमेंट यूज़ हो रहा है मैं वो भी प्रॉपर यूज़ कर रहा हूँ, एंड अपनी एडिटिंग करने के बाद वीडियो मेरी कंप्लीट है।
फिर भी अगर मुझे लगता है कि इसके अंदर कुछ चीज़ें ऐड ऑन करनी है तो यहाँ से मैं कर सकता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप चाहो तो इसके अंदर कोई साउंड ऐड कर सकते हो, कोई टेक्स्ट यहाँ पर ऐड कर सकते हो, कोई स्टिकर आपको यहाँ लेना है, या फिर आपको इसके अंदर कुछ फिल्टर यूज़ करना है, वीडियो को ट्रिम करना है, या वॉल्यूम के साथ कुछ छेड़छाड़ करनी है, आप ओवरऑल सारी चीज़ें कर सकते हो अगर आपको लगता है तो। अगर नहीं लगता तो अननेसेसरी कुछ भी मत करना भाई। यहाँ से आपको वीडियो आगे बढ़ा देनी है, नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद ये सीधा अपलोडिंग की ओर जा रही है। मैं आप लोगों को बताऊं कि अपलोडिंग पर जब तक ये जा रही है, वीडियो जो भी आप बना रहे हो उसको एक्सपोर्ट करना कम से कम 1080 यानी कि फुल एचडी में होनी चाहिए। 1280 भी कर लो आप। अगर 4K तक आपका फ़ोन रिकॉर्ड कर रहा है और 4K तक अपलोडिंग भी हो रही है तो इससे अच्छी कोई बात नहीं है। जितनी अच्छी आपकी वीडियो की क्वालिटी होगी, बस यूँ समझो कि उतना ही अच्छा आपका इंगेजमेंट बहुत बेहतर होगा। ऑडियंस को भी वो चीज़ देखने में पसंद होता है जो आपके क्वालिटी को निखार दे रहा हो, जिसमें आप बहुत अच्छे लग रहे हो। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसके अलावा ये भी नहीं है, आपके वीडियो में जान भी होनी चाहिए। हमारी यहाँ पर वीडियो प्रोसेस में है, लगभग 60% हो चुकी है और यही अब आगे बढ़ाते हैं कि इसके बाद हमें क्या करना है। सो गाइस देखिए वीडियो हमारे यहाँ पर ऑलमोस्ट डन हो चुकी है और अब ये मेन पार्ट पर आ चुकी है। यहाँ पर हमें बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ लिखा है डिस्क्राइब your video. आपको अपनी वीडियो के ही बारे में सबसे पहले थोड़ा सा एक डिस्क्रिप्शन दे देना है। जैसे मेरी वीडियो, मैं जो ये वीडियो बनाता हूँ ये मेरी है गाने की वीडियो, मैं सिंगिंग वीडियोस बनाता हूँ। मेरे, अ, हमेशा की तरह कमेंट्स होते हैं कि अगली फरमाइश बताओ, तो मैं लोगों से फरमाइशें लेता हूँ और उसके बाद इसको शेयर कर देता हूँ, बस इतना ही मेरा रहता है। मैंने यहाँ पर लिखा अगली फरमाइश बताओ, ये मेरी वीडियो के बारे में एक डिस्क्रिप्शन हो गया। इसके बाद मैं चलता हूँ कुछ हैशटैग्स लगाने के लिए। अब जैसे ही मैं हैशटैग पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर वो हैशटैग चल रहे हैं जो इस वक्त ट्रेंडिंग पर हैं। अब आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पर जितने भी ये हैशटैग चल रहे हैं इसमें से मेरा कोई भी वीडियो से रिलेट नहीं करता है। मेरे गाने की वीडियोस है, मैं ओल्ड सॉन्ग्स पर मैंने वीडियो बनाई है लिखे जो खत तुझे। अब इस वीडियो से रिलेटेड यहाँ पर तो कोई भी टैग नहीं है। मैं विंटर में इसको शूट कर रहा हूँ, एक छोटा मोटा टैग मैं यहाँ लगा सकता हूँ जो रिलेटेबल हो सकता है, अदरवाइज मैं ज़्यादा हैशटैग यहाँ पर नहीं लगाऊंगा। एक हो गया ये, दूसरा हो गया जैसे लिखे जो खत तुझे, ये आ गया दूसरा हैशटैग। इसके बाद मैंने ओल्ड सॉन्ग्स यहाँ पर गाया है और ये रफ़ी साहब का है, तो मैं यहाँ पर M O H D Rafi मैं यहाँ पर कर दूंगा। चौथा मेरा खुद का एक हैशटैग है सैफ़ी सिंगर, मैं यहाँ पर वो भी लगा दूंगा।
ये भी आ गया। और पांचवा अगर मैं यहाँ पर कोई हैशटैग डाल रहा हूँ, ये डाल देता हूँ मैं ओल्ड सॉन्ग। पांच हैशटैग्स बहुत हैं। अब आ जाओ कि अगर मेरा इसमें मैंने किसी फ्रेंड को ऐड करा है, वीडियो शूट करी अपने फ्रेंड के साथ, तो आप यहाँ पर उसके लिए ये एट द रेट फ्रेंड वाला ऑप्शन लेके उसका यूज़र हैंडल डाल के उसको अटैच कर सकते हो। ये तो हो गया कोलैब का तरीका, नहीं तो इसको छोड़ देना, मेंशन मत करना इसको। अब आ जाओ नीचे, एक सबसे पहले ज़रूरी है आपके वीडियो का थंबनेल, ये ध्यान रखो। मैं इसी वीडियो में से अपना कोई एक थंबनेल ले लेता हूं, हालांकि नॉर्मली गाने ही हैं मेरे, इसमें थंबनेल कोई ऐसा है नहीं, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपकी वीडियो के अंदर कोई कैची सा थंबनेल हो सकता है, उठा के आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक है जी, मैं यहाँ पर डन कर देता हूँ और ये डन करने के बाद मेरा थंबनेल यहाँ पर एक्यूरेट वो आ गया जो मैंने वीडियो के अंदर से लिया है। कुछ चीज़ें यहाँ पर नीचे भी हैं। अब जैसे हमें यहाँ पर सबसे पहले सेलेक्ट करनी है अपनी वीडियो की लैंग्वेज, तो हमारी वीडियो की लैंग्वेज है हिंदी, तो हम यहाँ पर कर देंगे सिंपल से हिंदी। हिंदी के बाद एक कैटेगरी यहाँ पर पूछता है, ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। कैटेगरी में आपको बताना है कि आपकी वीडियोस किस कैटेगरी में आ रही है। तो यहाँ बहुत सारी कैटेगरी आ जाती है, dance, fashion, comedy, music, singing, brand वगैरह, ये सब चीज़ें हैं। तो मेरा यहाँ पर सिंगिंग का है तो मैं म्यूजिक, सिंगिंग और ब्रांड कर देता हूँ। ये हो गया मेरी एक कैटेगरी का। अब आ जाओ यहाँ पर आपकी वीडियो हमेशा ये पब्लिक होनी चाहिए। पब्लिक के साथ साथ ये जो तीन ऑप्शन है ये ऑन होने चाहिए। इसमें क्या है, कमेंट्स आपको करने होते हैं, अलाउ आपको do it करेगा और कोई भी वीडियो आपकी सेव कर सकता है, बस इन चीज़ों को ऑन कर देना। इसके बाद आप इस वीडियो को एज इट इज़ सेव भी कर सकते हो अपने गैलरी में यहाँ से जाके, या फिर आप इसको पोस्ट भी कर सकते हो एज इट इज़. अगर मैं पोस्ट पर क्लिक कर देता हूं तो हमारी वीडियोस अब बिल्कुल पोस्ट होने के लिए तैयार है और ये बैकग्राउंड में पोस्ट हो रही है। मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कि ये पोस्ट होने के बाद कैसी लग रही है। अभी ऊपर से मैं देखूंगा तो अभी हमारे पास इसकी पोस्ट की नोटिफिकेशन नहीं आई है, तो ये पोस्ट होने दो, मैं इसके बाद आपको बता रहा हूँ। सो गाइस, वीडियो अपलोड हो चुकी है और वो आपके सामने यहाँ पर आप देख भी पा रहे होगे। बस ऐसे ही आपको अपनी वीडियोस को अपलोड करना है प्रॉपरली। अगर आप इसको मेंटेन करके रखोगे, सिस्टमेटिकली वीडियो अपलोड करोगे आप, तो आपकी वीडियोस वायरल होंगी, क्योंकि ये सिस्टम ऐसे बताता है। अगर हिपी के सिस्टम को आप समझ पा रहे हो तो बस वीडियोस डालना शुरू करना, आपको रिजल्ट कुछ ही दिनों के अंदर मिलने भी लगेगा। इनफैक्ट आपके व्यूज़ भी आने लगेंगे। तो अगर और भी कोई जानकारी आपको हिपी एप्लीकेशन के बारे में चाहिए तो हमें कमेंट कर देना। उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वाकई वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर कर दें। आज के लिए बस इतने ही दोस्तों, जय हिंद।